Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. हम पढ़ रहे हैं आज 26 जनवरी का करंट अफेयर। आज 26 जनवरी है जिसे गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। आप सभी लोगों को चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। क्या आप जानते हैं कि 26 जनवरी का दिन ही गणतंत्र दिवस के रूप में क्यों चुना गया? क्योंकि 26 जनवरी 1930 को ही सबसे पहले पूर्ण स्वराज की बात की गई थी, इसीलिए उसी दिन यह सुनिश्चित किया गया था कि भारत अपना जो गणतंत्र दिवस है वो कब मनाएगा, 26 जनवरी के दिन ही मनाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। गणतंत्र दिवस की पुनः आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। वतन हमारा मिसाल मोहब्बत की, तोड़ता है दीवार नफरत की। मेरी खुशनसीबी मिली जिंदगी इस चमन में, भुला ना सके कोई इसकी खुशबू सातों जन्म में। तो प्यारा भारत जो है वो विविधताओं से भरा हुआ है। बहुत सारी जाति, बहुत सारे धर्म, बहुत सारे रंग साथ में रहते हैं और यही हमारे भारत की विशेषता है जो भारत को दुनिया में एक अलग स्थान देता है। विद्याश्री परिवार आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं देता है। हम हमारे जीवन का ये लक्ष्य होना चाहिए कि हम अपनी कुछ ना कुछ योगदान अपने देश के विकास में ज़रूर दे सकें। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है भारत की उपाध्यक्षता में एफ ए ओ जो विश्व खाद्य संगठन है उसके 12वें सत्र का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये आयोजन एफ ए ओ का हो रहा है कहाँ पर? भारत की उपाध्यक्षता में। अब प्रश्न आता है कि जब भारत इसकी उपाध्यक्षता कर रहा है तो इसका अध्यक्ष कौन है? तो आप जानते होंगे कि जो एफ ए ओ है इसका जो अध्यक्ष है वो कौन है? अब रोम। और इसका जो मुख्यालय है वो भी कहाँ पर स्थित है? रोम, इटली में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1945 में। याद रखिएगा विश्व खाद्य दिवस भी कब मना जाता कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। और एक क्वेश्चन और आता है statik fact में कि रोम किस नदी के किनारे है? तो जो रोम है वो टाइबर नदी के किनारे है। सेकंड क्वेश्चन है, आज का दिन का ही ये प्रश्न है कि 2023 में भारत अपना कौन से नंबर का गणतंत्र दिवस मना रहा है? आपको ऑप्शन दिए जा सकते हैं। पहला ऑप्शन दिया जाएगा 75वां, क्योंकि हमने आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया है और वो 75 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं। देखिए एक क्वेश्चन ये काफ़ी काफ़ी लोगों ने इसका आंसर गलत दिया था कि जो इस बार का जो 15 अगस्त को हमने स्वतंत्रता दिवस मनाया था वो लोग क्योंकि आज़ादी का 75वां महोत्सव ऐसा बोला गया है तो 75 आंसर कर देते हैं, लेकिन इस वर्ष जो थी वो 75 वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं, 76वीं वर्षगांठ थी और 75 वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं, इसीलिए हमने उसे अमृत महोत्सव नाम दिया था। अब यहाँ पर पूछा गया है कि आज कौन से नंबर का गणतंत्र दिवस है, तो तेईस, दो हज़ार तेईस में जो गणतंत्र दिवस है ये कौन से नंबर का है? तो ये 74वें नंबर का है। अब आपसे पूछा जा सकता है, वैसे तो आपने देख ही ली होगी आज की परेड की आज के मुख्य अतिथि कौन हैं, तो वो हैं मिस्र के राष्ट्रपति, उनका नाम है अब्दुल फतेह अल सीसी।
अब ये अब्दुल फतेह अल सीसी मिस्र के राष्ट्रपति को बुलाने के पीछे भी कोई ना कोई कारण रहा होगा, क्योंकि इतने सारे देश हैं। हम अमेरिका के राष्ट्रपति को भी बुला सकते थे, इंडोनेशिया और जो हमारे मित्र राष्ट्र हैं उनके राष्ट्रपति को भी बुला सकते थे, लेकिन चूंकि हमने आज़ादी का 75वां महोत्सव मनाया है और मिस्र और भारत के संबंधों को भी 75 वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं, यही कारण है कि हमने इस वर्ष जो मुख्य अतिथि हैं वो कौन है, अब्दुल फतेह अल सीसी जी को बुलाया है। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि जब भारत ने अपना पहला गणतंत्र दिवस मनाया था उस समय पर मुख्य अतिथि के रूप में किसे बुलाया था, तो वो थे इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो जी। उनका नाम भी याद रखना है, कभी-कभी इस तरीके के स्टैटिक फैक्ट आपसे पूछे जा सकते हैं। तो याद रखिएगा 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज की मांग की गई। यही कारण है कि 26 जनवरी को क्या मनाया गया था, गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का संविधान लागू कब से हुआ, तो याद रखिएगा 1949 कभी भी आंसर नहीं करिएगा। जो 26 जनवरी है 1950 से भारत का संविधान लागू हुआ था और 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। भारत के संविधान की क्या-क्या विशेषताएं हैं, तो ये सभी आपको पता होगा कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है और 2 वर्ष 11 महीने 18 दिन जो समय लगा और जो फैक्चुअल पॉइंट है वो आप पढ़ लीजिएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पॉलिटी में मैंने ये सब पढ़ाया है, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, आईजीबीसी द्वारा किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाणन को प्लेटिनम रेटिंग से सम्मानित किया गया है? तो ये ग्रीन रेलवे स्टेशन, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई प्रदूषण नहीं होगा और ये प्रमाण पत्र मिला है विशाखापट्टनम के रेलवे स्टेशन को। अभी हमने कुछ दिन पहले बनारस के स्टेशन को भी अवार्ड मिला था, ईट राइट स्टेशन वाला भी मैंने आपसे डिस्कस किया था। तो ये जो फैक्चुअल पॉइंट है उससे रिलेटेड वो सब आप एक जगह नोट कर लीजिए जिससे आपको आसानी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना द्वारा हिंद महासागर में कौन सा युद्ध अभ्यास आयोजित किया जा रहा है? तो ये है ट्रोपेक्स एक्सरसाइज। ये किसकी ने, नेवी की एक्सरसाइज है। हमने इसके पहले कल भी डिस्कस किया था, उसके पहले भी डिस्कस किया था। अभी नेवी कुछ दिन से काफ़ी चर्चा में है, तो ये सारे प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि भारत और फ्रांस के बीच में एक, एक, एक एक्सरसाइज हुई थी नेवी की, जिसका क्या नाम था, वरुण। तो ये भी आपको याद रखना है। और ये ट्रोपेक्स एक्सरसाइज जो है ये नेवी की एक्सरसाइज है और हिंद महासागर में ये अभ्यास हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमन सर्विस सेंटर अकादमी द्वारा निजी कंपनी के साथ मिलकर साइबर संगिनी कार्यक्रम शुरू हुआ है। तो ये किसकी, किसके साथ ये टाई अप हुआ है? ये हुआ है ओप्पो इंडिया के द्वारा। कॉमन सर्विस सेंटर एकेडमी के द्वारा एक निजी कंपनी है, इसके साथ मिलकर के ये कार्यक्रम लॉन्च किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 जनवरी 2023 को हिमाचल प्रदेश ने तिरपनवां स्थापना दिवस मनाया है। आपको बताना है कि हिमाचल प्रदेश की स्थापना कब हुई थी, तो 1971। देखिए इस तरीके के जो स्टेट के स्थापना दिवस हैं ये आपसे पूछे जा सकते हैं, तो ये तो आपको याद ही रखना है कि 25 जनवरी 1971 का वह दिन है जिस दिन हिमाचल प्रदेश की स्थापना हुई थी। हिमाचल प्रदेश के जो वर्तमान में सीएम है वो कौन है? सुखविंदर हैं, संधू जी हैं, याद रखिएगा। और हिमाचल प्रदेश में इसके अतिरिक्त आपको और कौन-कौन से पॉइंट याद रखने हैं, जैसे अन्य जो राज्य हैं उनकी स्थापना दिवस भी आपको पता होना चाहिए। चूँकि 21 जनवरी को तीन राज्यों की स्थापना हुई थी, मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। फिर जो 56 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इसके द्वारा गोवा बनाया गया था। क्या आप बता सकते हैं कि गोवा किसकी कॉलोनी था? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। फिर 2 जून तेलंगाना, तेलंगाना बिल्कुल आपको याद रखना है, दो जून, दो जून 2014, क्योंकि तेलंगाना पहला ऐसा राज्य बना था जिसकी अलग से मांग की गई थी और इसके तेलंगाना बनने की पूरी एक प्रॉपर स्टोरी है, आप पढ़िएगा कि तेलंगाना का गठन किस तरीके से किया गया था। और 24 जनवरी भारत की सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश, 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस रहता है। 1 नवंबर आप सभी जानते होंगे, 1 नवंबर को मध्य प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाता है। 1 नवंबर 1956 जो है इसमें क्या हुई थी, मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी। और 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ था, क्योंकि जो छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ की स्थापना 2000 में हुई थी और मध्य प्रदेश से अलग होकर ही छत्तीसगढ़ बनाया गया था। 9 नवंबर और 16 नवंबर को भी किन्हीं राज्यों का स्थापना दिवस रहता है, किन राज्यों का रहता है ये आप बताएंगे, मैं नहीं बताऊंगी, आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। ओके, I hope इतने पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? देखिए सोलर प्लांट तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपने बहुत सारे सोलर प्लांट देखे होंगे इंडिया में, लेकिन यहाँ पर इसकी स्पेशलिटी क्या है कि ये तैरता हुआ है, फ्लोटिंग सोलर प्लांट है। तो जिस बड़े बड़े, क्योंकि आप जानते हैं कि भारत में जो है वो पानी की वैसे कमी नहीं है, तो आप देख सकते हैं कि जो सोलर प्लांट है ये तैरता हुआ है, ये कहाँ पर बना है, उत्तर भारत का है, तो कहाँ पर इसका उद्घाटन हुआ है, चंडीगढ़ में हुआ है। चलिए ये तो बात हो गई चंडीगढ़ की, लेकिन तेलंगाना और मध्य प्रदेश में भी काफ़ी फेमस फ्लोटिंग सोलर प्लांट बने हैं, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे कि रामागुंडम परियोजना जो है ये तेलंगाना में है और ओमकारेश्वर बांध जो है वो मध्य प्रदेश में है। जो ओमकारेश्वर में फ्लोटिंग सोलर प्लांट बना है ये कहाँ पर आता है, तो ये खंडवा में आता है, ये आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर ऑरेंज फेस्टिवल 2023 का तीसरा संस्करण आयोजित किया जा रहा है? तो वो है नागालैंड। अब नागालैंड है तो आपको नागालैंड से रिलेटेड कुछ फैक्ट पता होना चाहिए। आईएएस के एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा चुका है कि माउंट सारामती कहाँ पर स्थित है। और आप जानते होंगे बहुत सारे जो एग्ज़ाम है उसमें 2011 की जनगणना बहुत ही कॉमन होती है, क्योंकि अभी 2011 के बाद कोई लेटेस्ट जनगणना नहीं हुई है, उसके आंकड़े आने वाले हैं, तो कोविड के कारण थोड़ा डिले हुई है। तो अभी जो एग्ज़ाम में पुराने पूछे जाएंगे क्वेश्चन जनगणना से रिलेटेड, वो मोस्ट ऑफ 2011 से ही पूछे जाएंगे। तो ये प्रश्न काफ़ी एग्ज़ाम में पूछ, पूछा जा चुका है, mppsc में भी ये प्रश्न आ चुका है कि ऋणात्मक जनसंख्या दर वाला राज्य कौन सा है। आप सभी जानते हैं कि भारत ने जैसे जैसे उन्नति की है वैसे वैसे जनसंख्या बढ़ी है, लेकिन चूंकि ये अलग है, अपवाद है और अपवाद काफ़ी पूछे जाते हैं कि ऋणात्मक, ऋणात्मक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जो राज्य है वो कौन सा राज्य है? नागालैंड है। तो आपको याद रखना है कि नागालैंड में निगेटिव ग्रोथ, ग्रोथ रेट है वृद्धि में। फिर आपसे पूछा जा सकता है, इससे जनसंख्या से रिलेटेड भी आप और जो पॉइंट है वो याद कर लीजिएगा कि जैसे मध्य प्रदेश जो है अगर क्षेत्रफल के, क्षेत्रफल वाइज देखा जाए तो इसका सेकंड रैंक आता है, सबसे अधिक क्षेत्रफल राजस्थान का है, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सर्वाधिक है। इस तरीके से आप मध्य प्रदेश और भारत की जनगणना से रिलेटेड पॉइंट याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध जो प्रित्जकर अवार्ड होता है, आर्किटेक्चर का पुरस्कार है ये, वो कौन से पहले ऐसे वास्तुकार थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो ये बालकृष्ण जोशी जी हैं, ये काफ़ी विख्यात थे आर्किटेक्चर के क्षेत्र में, तो इनका निधन हो गया है और अभी कुछ दिन पहले ही इनको रॉयल गोल्ड मेडल से भी नवाजा गया था। तो जब भी कोई फेमस पर्सनालिटी का निधन होता है तो उनका निधन भी चर्चागत होता है और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं कि इनका संबंध किस क्षेत्र से था। जैसे लता मंगेशकर जी का निधन हुआ तो लता मंगेशकर जी को कब भारत रत्न मिला और कौन-कौन से उनको अवार्ड मिल चुके हैं और उनका जन्म कहाँ पर हुआ था, इस तरीके के जो उनके जीवन से रिलेटेड पॉइंट है वो पूछे जा सकते हैं। तो आपको उस पर भी ध्यान देना है कि जो बालकृष्ण जोशी जी हैं इनका निधन हो गया है, इनको रॉयल गोल्ड मेडल अवार्ड मिल चुका है और प्रित्जर जो पुरस्कार होता है वो भी मिल चुका है। तो ये इतने पॉइंट इनको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैश्विक स्टैक डेवलपर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये आयोजन किया जा रहा है नई दिल्ली में, याद रखिएगा। फिर आज का जो क्वेश्चन है वो है वर्तमान में नीति आयोग के, देखिए नीति आयोग जो है national institution of transforming India, तो नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो तो प्रधानमंत्री जी होते हैं जो पदेन पीएम होते हैं, लेकिन नीति आयोग के उपाध्यक्ष वर्तमान में कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं लेकिन कमेंट सभी नहीं करते हैं। मैं आशा करती हूँ आप सभी आंसर करेंगे, क्योंकि यदि आप आंसर करते हैं तो आपका वो क्वेश्चन तो तैयार हो ही जाता है। ये आज का करंट अफेयर था। कल का करंट अफेयर क्विकली रिवाइज कर लेते हैं।
डेली की तरह, ताकि हमें वो क्वेश्चंस याद हो जाएं। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2023 की थीम क्या थी? तो 2000 जो मतदाता दिवस होता है वो 25 जनवरी को होता है, ये मैंने कल आपको बताया था। एक दिन और याद रखना है आपको, 25 जनवरी के दिन राष्ट्रीय पर्यटन दिवस भी मनाया जाता है। तो चाहे राष्ट्रीय मतदाता दिवस हो या राष्ट्रीय पर्यटन दिवस हो, दोनों 25 जनवरी को मनाए जाते हैं। 24 जनवरी को कौन सा दिन रहता है? तो 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस रहता है। 2025 की मतदाता दिवस की थीम है वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम, तो हम जरूर वोट डालेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि संघाई सहयोग संगठन जो एससीओ है उसके फुल फिल्म उत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये भारत की जो शहर है मुंबई, वहाँ पर किया जा रहा है। एससीओ, एससीओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये बीजिंग में स्थित है और यह प्रश्न आ चुका है। अगर 2022 में पूछें कि एससीओ की बैठक की अध्यक्षता किसने की थी, तो समरकंद ने की थी, जो उज्बेकिस्तान में आता है। फिर चीन द्वारा माब्जा जांगबो नदी पर बांध बना रहा है, तो ये पूछा गया था कि ये नदी किस नदी की सहायक नदी है, तो आंसर था गंगा नदी। आपको बताना है कि गंगा नदी की लंबाई कितनी है, ये कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। स्पेस एक्स द्वारा किस उद्देश्य से स्टार स्टारलिंक उपग्रह प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया? जब भी बात स्पेस एक्स की आती है तो आपको याद रखना है कि यह अमेरिका की कंपनी है और इसके जो संस्थापक हैं वो कौन है? Elon Musk. एलोन मस्क अभी काफ़ी चर्चा में थे। क्यों चर्चा में थे? क्योंकि उन्होंने ट्विटर को खरीद लिया था। ट्विटर के साथ उन्होंने कितने डॉलर में डील की थी, अगर आपको ये पता है तो ये भी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तो जो स्पेस एक्स के द्वारा स्टारलिंक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है, इसका संबंध है हाई स्पीड इंटरनेट प्रदान करने से। कुछ मिशन है, ये हम कल डिस्कस कर चुके हैं, आप वहां से पढ़ लीजिएगा। कैलीग्राफी म्यूरल का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये मक्का में किया जा रहा है। वायुसेना के द्वारा उत्तर पूर्वी भारत में एक अभ्यास हुआ है, प्रलय अभ्यास। तो क्वेश्चन ये था कि वायुसेना की पूर्वी कमान कहाँ पर है, तो वो शिलोंग में स्थित है। चौहत्तरवीं गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि, अब ये नाम आपको रट चुका होगा, उनका नाम है अब्दुल फतेह अल सीसी। ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं? ये मिस्र के राष्ट्रपति हैं। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार में कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो एक और एक ग्यारह, इस तरीके से याद रखिएगा। एक लाख रुपए इसमें प्राइज मनी मिलता है और ग्यारह बच्चों को 2023 में सम्मानित किया गया है। केंद्र सरकार द्वारा कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष अध्यक्ष के कामकाज को देखने के लिए ओवरसाइट समिति का गठन किया गया है। ये कल मैंने पूरा टॉपिक डिस्कस किया था कि किस किस तरीके से जो कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष थे ब्रजभूषण, उनके ऊपर सेक्सुअल हैरेसमेंट के आरोप लगे हैं, उनको हटाया गया है और इस मामले की पूरी जांच करने के लिए एक ओवरसाइट कमेटी का गठन किया गया है, जिसकी हेड है कौन? मैरी कॉम, जिन्हें सुपर मॉम के नाम से जाना जाता है। मैरी कॉम का संबंध किस राज्य से है? तो मैरी कॉम का जो संबंध है वो मणिपुर राज्य से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन था कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो वो हैं सुखविंदर संधू। इनके द्वारा देश का पहला हरित राज्य बनाने का टारगेट हिमाचल प्रदेश ने कब तक रखा है? तो वो रखा है 2025 तक। हिमाचल प्रदेश जो है वो क्या बन जाएगा? ग्रीन स्टेट का दर्जा प्राप्त कर लेगा, ऐसा हिमाचल प्रदेश का कहना है। तो कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस फिल्म के गाने को पहला गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है। बहुत कम लोगों ने आंसर दिया था। आंसर है R R R. R R R का फुल फॉर्म क्या है ये भी आपको बताना है। तो ये आज का करंट अफेयर था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक इसे शेयर करिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। पुनः आप सभी को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। अपने देश का, अपने लोकतंत्र का आदर करें। देश के लिए कुछ अच्छा करने के लिए नित नवीन प्रयास करते रहें। इसी भावना के साथ जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, खुश रहिए।